Hello students, स्वागत है आप सभी को आपके अपने YouTube चैनल Unique Maths Study में आज के इस वीडियो में हम equation of motion का derivation करने वाले हैं वो भी integration method से बहुत सारे बच्चे को confusion होता है मैं पूरी guarantee देता हूँ ये video इंडे तक देखेंगे आपको कोई भी confusion नहीं होगा आसानी से आप derivation method से भी इसे हम calculus method बोड़ते हैं जिसके अंतरगात आता है integration method ठीक है तो integration method से कैसे होता है proving वो देखेंगे सबसे पहले जान लेते हैं कि इसमें कौन-कौन से term यूज होते हैं और equation of motion क्या होता है यहाँ पर देख लेंगे relation between velocity, distance, time and acceleration is called equation of motion यानि ऐसे variables का collection जिसके बीच में relation of velocity का, distance का, time का और relation का उसे हम क्या कहते है equation of motion कहते है ठीक है तो equation of motion क्या होता है यहाँ पर बता दियागा इसमें कुछ term यूज होता है जिसे हम कहले लेट यू या वी 0, initial velocity को learn कर लेंगे कि वी 0 या यू से represent करते हैं काई लोग वी 0 भी बताते हैं और कहीं कहीं यू भी यूज होता है तो अभी मैं इसमें यू ही यूज करने वाला हूं तो याद रखेंगे initial velocity को V, final velocity अगर V हो, initial velocity U, final velocity V, time T हो, acceleration A हो और S displacement हो, distance है displacement हो तो पहले equation of total आपको class 11th level में 4 equations और motion पढ़ने हैं जिसमें से आपको first equation और motion क्या है यहा देखेंगे first equation of motion या इसे कहते हैं velocity time equation velocity time equation या first equation of motion कहते हैं यह क्या होता है वी ब्रबर यू प्लस 80 इसे ही हम derive करने वाले हैं, इसे ही prove करने वाले हैं किस मेंतर से? integration मेंतर से तो बहुत simple है, इन तक बने रहें और एक एक conception यह तो basic जानकारी था कि क्या क्या term यूज होता है first equation of motion को velocity time equation कहते हैं इसमें आपको एक formula शिर्फ learn रखता है, लिखेंगे we know that, क्या a equals to dv, dv y dt अगर instantaneous acceleration का आपको formula याद हो, तो वहाँ पे a equals to dv of dt dv of क्या होता है, dt बस यही formula याद रखना है, क्योंकि velocity time equation velocity time graph आपने बनाया था, तो वहाँ पे बताया गया velocity time graph क्या बताता है, acceleration को तो वही याद रखना है, नीचे आप लिखेंगे one, अगर इसका cross multiply करें इसका गुड़ाइस में और इसका गुड़ाइस में तो one का dv में multiply होगा dv, a का dt मे multiply होगा a क्या होजाएगा dt इससे माल लेंगे equation first, ठीक है, अब लिखेंगे integrating equation first, equation first काम क्या कर दे रहा है, integration कर दे रहा है तो यह होगया integration का साइप, sin integration of dv, और इदा रजाएगा integration of a dt चुकि time है, तो time का हमेशा याद रखेंगे, time का जब भी integration करेंगे इसमें प्रूव करने के लिए, तो time 0 से start होता है और फिर t तक जाता है और यह dv है velocity, तो velocity u से लेके कहां तक जाता है v, यही अगर v 0 यूज करेंगे तब भी कोई दिखकर नहीं है फैले होता है initial velocity, initial मतलब 0 से सुरू करते हैं, फिर जाके कोई velocity होता है तो याद रखेंगे u to v, और 0 to यह क्या हो जाएगा, t हो जाएगा तो dv का integration करेंगे तो यह क्या हो जाएगा v, और यहाँ पर हो जाएगा u to v, a constant है, a क्या है आपका इसे आप ऐसे भी लिख सकते हो, a 0 to 2, 0 to t, और क्या हो जाएगा dt तो dt का जब integration करेंगे तो याद रखेंगे t हो जाएगा, और limit क्या है आपका 0 to t, इसे कहते है lower limit इसे कहते है upper limit, अब क्या करते हैं, इसे put कर लेंगे, इसे बोलते है lower limit यह वाला इसे upper limit, तो upper limit लिखेंगे, v के जगा पे v लिखेंगे v होगा, और फिर minus के साथ lower limit, तो यह variable है, variable के जगा पे रखेंगे, पहले v रखेंगे minus lower limit, यह हो जाएगा u, a आपका बाहर ही रहेगा, upper limit यादि ट के जगा पे t रखेंगे t e होगा, minus lower limit, तो t के जगा पे 0 यह होगा t, ठीक है, इतना simple है, proof होगे आपका, v minus u equals to a का t में करेंगे at, a का 0 में होगा 0, छोड़ दे तो like और share जरूर करें, और channel पे नहीं तो subscribe करें, ताकि जैसे ही कोई new video upload हो, आपको notification सबसे पहले मिले, thank you